Hello friends, welcome back to our YouTube channel. जो आज क्वेश्चन हम डिस्कस करने जा रहे हैं ये एक प्रकार का Demo Lecture है कि super 100 बैच जो कि मैंने अनाउंस किया था उसमें किस तरीके से चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, हमें वो कोर्स लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, इसके डिसीजन के बीच भी एक लाइन आप खींच पाएंगे। पहली बात। दूसरी बात, हमारी पहचान डिजिटल बोर्ड पर खड़े होकर तमाम तरीके के मोटिवेशनल कोट्स और तमाम तरीके का जो भी ग्लैमराइजेशन होता है उससे नहीं बनी। हमारी पहचान एक निश्चित कंटेंट को किसी एग्जाम में शामिल कराना या निश्चित कंटेंट एग्जाम में आकर आपको उस चीज़ से वेरीफाई कराए कि ये चीज़ पढ़ी जानी अच्छा हुआ है, उससे हुआ है, तो वही चीज़ कंटिन्यू रखना हमारी प्राथमिकता बनती है। तो उन चीज़ों को मैं यहाँ पे आपके सामने शो कर रहा हूँ, जैसा भी आपको फीलिंग लगे उसके हिसाब से डिसीजन लीजिएगा। ऐसा नहीं है कि ऐसे वीडियोज यूट्यूब पे पढ़ेंगे नहीं, लेकिन इंटेंसिटी उतनी डार्क नहीं हो पाती है क्योंकि टाइम टेकिंग बहुत होता है। जो भी वीडियो मैं ये बनाने जा रहा हूँ इसके पीछे 10 क्वेश्चन का कंटेंट है जिसको बनाने में अराउंड 5 आवर्स 13 मिनट्स लगे हैं। अब आप इसकी इंटेंसिटी देखिएगा। कभी-कभी क्या हो जाता है, जब वो काम हम खुद करते हैं तो एक्सप्लेनेशन में वो चीज़ें उतने अच्छे से नहीं बोली जा सकती हैं, तो इस वजह से लिखा जाना भी ज़रूरी हो जाता है। खैर देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, कालाकोट थर्मल पावर स्टेशन किस इंडियन स्टेट में सिचुएटेड है? ऑप्शंस हैं जे एंड के, केरला, गुजरात, मणिपुर। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है जे एंड के। अब जे एंड के में कहाँ पे है? राजौरी डिस्ट्रिक्ट में है। कब इसको सिचुएट, मतलब इसकी स्टार्टिंग कब हुई थी, स्टेब्लिश कब हुआ था? तो ये 1963 में हुआ था और ये एकमात्र थर्मल पावर स्टेशन है जे एंड के का। थर्मल पावर स्टेशन की अगर बात आई तो कुछ क्वेश्चंस अपने आप दिमाग में आते हैं। जब से पहला क्वेश्चन आता है कि largest thermal power plant India में कहाँ है, तो largest thermal power plant India में एमपी में है, जिसका नाम है विंध्याचल थर्मल पावर स्टेशन और वो सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट ऑफ एमपी है। इसकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है 4760 एम डब्ल्यू यानी मेगावाट। अगर ये बात पूछी जाती है तो ये बात भी पूछी जा सकती है कि लार्जेस्ट थर्मल पावर प्लांट तो ठीक है, हो गया Vindhyachal thermal power station in Singrauli district of MP, which is the first thermal power plant in India, तो उसका नाम है Hussain Sagar thermal power station. Hussain Sagar thermal power station. ये दोनों चीज़ें हमें नीचे लिख देनी चाहिए थी, बट हमने एक्सक्लूड कर दिया क्योंकि अभी ये फाइनलाइजेशन नहीं है, इसके बाद भी चीज़ें होंगी, ऑब्वियस सी बात है। तो हुसैन सागर थर्मल पावर स्टेशन ये सिचुएटेड है हैदराबाद तेलंगाना में, on the banks of Hussain Sagar. ये इंडिया का फर्स्ट थर्मल पावर स्टेशन है जो 1920 में ओपन हुआ था, निजाम ऑफ हैदराबाद के समय की बात, जो सेवेंथ निजाम ऑफ हैदराबाद थे। तो अगर देखा जाए तो कालाकोट थर्मल पावर स्टेशन कई डिफरेंट एसएससी के कई एग्जाम होते हैं जिसमें ये सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है कि कालाकोट थर्मल पावर स्टेशन किस स्टेट में है, जे एंड के में है। 1963 में किस थर्मल पावर स्टेशन का इनॉग्रेशन किया गया, कालाकोट थर्मल पावर स्टेशन ये किस डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, जे एंड के के जो पेपर, अ, कभी-कभी उस पर फोकस कर देते हैं तो राजौरी डिस्ट्रिक्ट पे हुआ था। तो ये आपका एक क्वेश्चन कंप्लीट होता है थर्मल पावर स्टेशन से रिलेट करके।
अब अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। अगला क्वेश्चन है, who was the first editor of the journal Indian Opinion. Indian Opinion का पहला जो एडिटर था उसका क्या नाम था? Mahatma Gandhi, Mahadev Desai, Mansukh Lal Nazar, none of the above. Who was the first editor of the journal Indian Opinion? तो वो मनसुख लाल हीरालाल नजर, उनका पूरा नाम था मनसुख लाल हीरालाल नजर। और इसका पहला इशू जो रिलीज हुआ था, मार्केट में आया था, सामने आया था, वो आया था 4 जून 1903 को। ये दोनों क्वेश्चन अलग-अलग यूपीपीएससी, यूकेपीएससी सब डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे गए हैं। These questions are the question which are not as usual but have been asked many times. तो ये क्वेश्चन जब एग्जाम में आते हैं, अगर आपसे सविनय अवज्ञा आंदोलन पूछा जाएगा तो आप कर लेंगे, आपसे अगर चौरी चौरा हत्याकांड पूछा जाएगा तो आप कर लेंगे। उसी बीच में अगर first editor of the journal Indian Opinion आपसे पूछा जाएगा, आप गलत लगा देंगे, तो जो आपने किया है उसमें आपके कुछ नंबर कम हो जाएंगे। कंपटीशन में यही लैगिंग कहलाती है, यही लैगिंग कहलाती है कंपटीशन में। तो अगर जो क्वेश्चन फील होते हैं कि सिंपल हैं, वो अगर आप गलत करके आते हैं तो आप कंपटीशन से बाहर हो जाते हैं। तो उसमें दो तरीके की चीज़ें होती हैं, अगर उन क्वेश्चंस के थ्रू होकर जाएंगे तो कंपटीशन में लीड कर जाएंगे, अगर उन क्वेश्चंस को छोड़ कर आएंगे तो कंपटीशन में बने रहेंगे। ये चीज़ें रहती हैं। खैर, ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। Let's move to the question number third, that is also most important question of the questions asked by SSC. Which of the following article belongs to the establishment of district planning committees? पहले जो पेपर आते थे वो 243 आर्टिकल तक ही सीमित रहते थे, लेकिन अब जो पेपर आ रहे हैं वो टाइप्स में जा रहे हैं, क्योंकि अपने आप में टाइप्स डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को डिनोट करते हैं आर्टिकल्स। अगर डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटीज की बात की जाए तो ये आर्टिकल 243 जेड डी में है। तो क्या है आर्टिकल जेड ए में क्या है, जेड बी में क्या है, जेड सी में क्या है? अगर 243 आर्टिकल जेड डी को प्रॉपरली पढ़ोगे तो there will be around 9 to 11 sentences which are describing district planning committees. तो जनरली जो क्वेश्चन आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जाएगा, you are not going to appear in UPSC mains exam where you have to write everything about article 243 Z D if it is asked. You are not going to appear in that, so you have to know little things and that should be remembered properly and exactly. So district planning committee, committee is related to article 243 ZD. To which article 243 ZA is related? It is related to municipality, जिसको बोलते हैं नगर पालिका। 243 ZB is related to application to union territories. Application to union territories का मतलब यूटी से रिलेट करके चीज़ें मेंशन की गई हैं। तो जब भी आपसे क्वेश्चन आर्टिकल 243 ZB पूछा जाएगा तो उसमें कोई भी ऑप्शन ऐसा नहीं होगा जो आपको इस बात के लिए भ्रमित करे कि आप इतनी चीज़ ही जानते हैं और क्वेश्चन आप नहीं कर पाए। ये याद रखिएगा। ये चीज़ें मैंने बहुत सोच समझ कर लिखी हैं ताकि आपके पास गार्बेज भी इकट्ठा ना हो और आपके पास इतनी मिनिमम नॉलेज भी ना हो कि आप डिफ्रेंशिएट ना कर पाएँ ऑप्शंस को। Article 243 ZC of Constitution of India है part not to apply to certain areas.
कुछ मिजोरम का है, कुछ नागालैंड का है, अलग-अलग जगह के स्टेट के कुछ हिल्स हैं, उन पे ये चीज़ें लागू नहीं होती हैं। आर्टिकल 243 की कुछ चीज़ें लागू नहीं होती, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की कुछ चीज़ें लागू नहीं होती। उन सब में सबसे इंपॉर्टेंट नोटेशन है part not to apply to certain areas, that will be highlighted in the option. So obvious सी बात है, अगर हम आर्टिकल्स के पार्ट में जा रहे हैं तो उसमें बहुत डिटेलिंग अगर हम कवर भी कर लेते हैं तो that will not store up to a long time. अब if the question has to be asked in the polity, in, in exam you have to appear only for the polity, then it is necessary to deal with the single, single word of particular article. But if you have to appear in an exam where technically you have to remember, where, uh, many things, many formulas you have to remember with respect to the technical subject and many things related to the non-tech you have to remember, in that particular case you have to remind these things only that are the enough, I think, for a particular exam to be prepared. ठीक है, let's move to the question number 4. What is traditional bamboo dance of Mizoram is called? होता क्या है, जब भी हम कोई क्वेश्चन करते हैं, अगर आपने 1500 क्वेश्चन इस मोड में किए जैसे जनरली यूट्यूब पे लोग पढ़ाते हैं, what is traditional bamboo dance of Mizoram called, Cheraw, Maach, Thangta, none of the above, answer करो क्या होगा, तुमने गलत किया है, ये सही हुआ है, चेराओ डांस इसका सही आंसर है, मूव करते हैं पांचवें क्वेश्चन पे चलते हैं। In this particular sense you at least destroy 5 minutes of your time that is allowed to you to prepare. 5 minute आपके इसमें गए, आपने जाना कि मिजोरम का डांस चेराओ डांस है। ध्यान से सुनिएगा हमारी बात। इसके बाद इस ड्यूरेशन में जितनी भी नॉलेज आपने गेन की वो केवल क्वेश्चन का आंसर आपने जाना, और आप ये मान के चलिए जो क्वेश्चंस हम ट्राई करते हैं उनसे रिलेट करके डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं। एज it is question आने की संभावना किसी भी एग्जाम में 30% होती है, 70% क्वेश्चन रिलेट करके आते हैं। They give you feeling that you have studied, they don't give you the feeling that directly you have studied this question. ये याद रखिएगा। और ये 5 मिनट आपके माइंड की जो शार्पनेस है वो डिक्रीज कर देते हैं। अब इसी क्वेश्चन को दूसरे प्रकार से करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं बेस्ट वे बता रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ मैं बेटर वे बता रहा हूँ। इसकी बेस्ट पॉसिबल वे बहुत अच्छी हो सकती है। ट्रेडिशनल बम्बू डांस मिजोरम का क्या होता है? चेराऊ होता है। इस, ये एक ग्रुप डांस है, ये एक ग्रुप डांस है। सिंगल डांस बहुत से होते हैं, उनके पीछे कुट लगा होता है, उसकी पहचान है, उनके पीछे कुट लगा है। थोड़े से ऑड डांसेज होते हैं, उनके पीछे कुट लगा है, वो मिजोरम के सिंगल डांस है, बहुत सारे डांस हैं। इसके अलावा, इसके अलावा क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है मिजोरम से? मिजोरम में झूमिंग खेती होती है। मिजोरम को लैंड ऑफ ब्लू माउंटेन्स कहा जाता है। मिजोरम के राज्यपाल हैं डॉक्टर हरि बाबू खंबापति, जो वर्तमान में हैं। मिजोरम के चीफ मिनिस्टर हैं जोरामथंगा। मिजोरम की राजधानी है Aizawl. Mizoram as a union territory recognise किया गया था। पहले ये एक असम का जिला था, जो एक हिल्स थी उसके नाम से उसको जाना जाता था। 21 जनवरी 1972, 21 जनवरी 1972 को असम के जिले से इसे इंडिया की यूनियन टेरिटरी के रूप में जाना गया।
21 जनवरी 1972 को इसे असम के एक ज़िले से यूटी के रूप में जाना गया और उसके बाद formation of Mizoram state took place किया ट्वेंटियथ फरवरी 1987 को, ट्वेंटियथ फरवरी 1987 को। और ये किस एक्ट के थ्रू हुआ? Fifty third amendment act, Lushai hills शायद नाम था, कंफर्म कर लीजिएगा, थोड़ा सा डाउट आ रहा है। लुसाई हिल्स जिला उसको कहते थे, जो असम का एक जिले का हिस्सा था, वो यूटी बना 21 जनवरी 1972 को, जिसका नाम मिजोरम रखा गया। उसके बाद 1986 में मीटिंग हुई इंडिया की और वहाँ के एक मिजोरम की पार्टी थी, उसके बीच में एक समझौता हुआ। 20 फरवरी 1987 को तिरानवे संविधान संशोधन के तहत भारत का तेईसवां राज्य मिजोरम बन गया। तो ये चीज़ें कुछ मिजोरम से लेके इंपॉर्टेंट थी, यहाँ पे इंपॉर्टेंस रहती है, क्वेश्चन बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Let's move to the next question. Question number 5, a member of state public service commission may be removed by. Options आपके सामने है, गवर्नर, प्रेसिडेंट, गवर्नर, किसी में इंक्वायरी सुप्रीम कोर्ट कर रहा है, किसी में इंक्वायरी, सभी में इंक्वायरी सुप्रीम कोर्ट कर रहा है। आ, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है ए और बी में। यहाँ पे हाई कोर्ट होना चाहिए, यहाँ पे हाई कोर्ट ऑप्शन में होगा। अब इसका आप आंसर होगा प्रेसिडेंट, चाहे स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन का मेंबर हो, चाहे चेयरमैन हो, चाहे स्टेट की जगह यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन हो, चाहे उसका मेंबर हो, चाहे उसका चेयरमैन हो, all are may be removed by president after the inquiry conducted by Supreme Court, mostly on the basis of the misbehaviour और भ्रष्टाचार कुछ भी हो, उसमें सुप्रीम कोर्ट की इंक्वायरी के बाद प्रेसिडेंट ही रिमूव करता है। तो फाइनल पावर जो है वो प्रेसिडेंट के पास है। जो राज्य लोक सेवा आयोग है और संघ लोक सेवा आयोग है, उसके सदस्य और उसके चेयरमैन प्रेसिडेंट के द्वारा रिमूव किए जाते हैं। Let's move to the next question. Who was the first defense minister of independent India? Again a, again a question which make you lead in the competition. ये चीज़ें ऐसी हैं जो जनरली थोड़ा सा अगर इधर टिल्ट कर देता है क्वेश्चन, अगर यही होम मिनिस्टर होता तो you will be easily answered Vallabh Bhai Patel. अब आगे आने वाले एग्जामों में होम मिनिस्टर में भी कुछ चीज़ें आ जाएँगी, जैसे जब सरदार वल्लभ भाई पटेल होम मिनिस्टर बने, उसके बाद वो एक्सपायर हुए 1950 में, होम मिनिस्ट्री तब भी बनी रही, तो किसने हेड ऑन किया? होम मिनिस्ट्री किसके पास आई? सी राजगोपालाचारी के पास आई। उसके बाद उन्होंने रिजाइन कर दिया, उसके बाद किसके पास आई? कैलाशनाथ काटजू के पास आई। ये चीज़ें जब आपको पता हो जाएँगी तब आप बहुत आगे लेड ऑन कर जाएँगे। In the competition to lead on, when you go to the question, go to the deep into the question. If you if you are solving 10 questions and creating a power to deal with the variety of the 10 questions, then your, uh, methodology of the, uh, self study is very vast, very good.
तो first defence minister independent India का कौन है? ऑप्शन है बलदेव सिंह, कैलाशनाथ काटजू, जवाहरलाल नेहरू, वी के कृष्णन। तो Baldev Singh first defence minister of independent India हैं। इनका पूरा नाम था बलदेव सिंह छोकर। और फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? आर के शनमुगम चेट्टी, आर के शनमुगम चेट्टी। इसके बाद इन्होंने भी रिजाइन दिया। इसके बाद बने जॉन मथाई, ये 1947 में थे, 1949 में ये बने। उसके बाद 1950 में, ए, जॉन मथाई ने रिजाइन दिया तो सी डी देशमुख बने। तो फाइनेंस मिनिस्टर कौन-कौन रहे एक के बाद एक, ये भी पता होना चाहिए। John Mathai took place as the first, as the second finance minister of independent India after the resignation of R K Shanmugam Chetty. तो question can be created in any form until and unless information is cleared, you will be able to solve that question. Rajkumari Amrit Kaur only female cabinet minister थी, किस मिनिस्ट्री को हेल्ड ऑन कर दी थी? अगर आपने ये सिर्फ पढ़ लिया, अगर क्वेश्चन आपके सामने आ गया कोई, अ, बहुत अच्छा क्वेश्चन लगा, who is the only female cabinet minister of independent India, Raj, Rajkumari Amrit Kaur. Let's move to the next question. And the, the exam, in exam you get the question which ministry was held by, which ministry was held by Rajkumari Amrit Kaur? Ministry of health. तो correct option ministry of health होगा वहां पे, और वो आपके लिए ऑड हो जाएगा कि ये तो पढ़ा था कि ये नहीं पता है कि मिनिस्ट्री कौन सी होगी। Maulana Abul Kalam Azad minister of education थे। ऐसी बहुत सी मिनिस्ट्रीज थी जिनके हम फर्स्ट नाम जानते हैं, वो लोग एक्सपायर हुए, वो लोगों ने रिजाइन दिया, उसके बाद सेकेंड पर्सन आया। In upcoming exams in future जो वैरायटी क्रिएट हो सकती है वो इसी प्रकार की हो सकती है। और अपने आप में ministry of after independence it is very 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 important. And in this particular section जिनसे आपका कंपटीशन है, जिनसे आप लीड करना चाहते हैं, वो जनरली इसको अवॉइड कर देते हैं। देखा जाएगा, आएगा तो देखा जाएगा। And in that particular period there is a possibility of negative marking. चलिए अगला question, after independence when was national development council was constituted? NDC बोलते हैं इसको शॉर्ट फॉर्म में। ये कंस्टिट्यूट किया गया था 1952 में। ये क्वेश्चन SSC JE का प्रीवियस ईयर का है। अगर 1952 पता है तब आप यहाँ पे फंस जाएंगे, तो तारीख भी पता होना चाहिए, 6 अगस्त 1952। इसके बाद इसमें एक एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन बना 1967 में, जिसने कुछ चेंजेज किए। मेन चेंज ये था कि एनडीसी में कौन-कौन लोग शामिल रहेंगे। उसमें जो नीति आयोग के मेंबर थे उनको हटा दिया गया। सभी यूनियन मिनिस्टर में गिने चुने यूनियन मिनिस्टर रखे गए जो 10 पर्टिकुलर डिपार्टमेंट को हेल्ड ऑन करते हैं, वो आपके सामने हैं। प्राइम मिनिस्टर जो कि एज ए चेयरमैन वर्क करते हैं एनडीसी के, और ये चेयरमैन होते हैं नीति आयोग के भी, तो एनडीसी के चेयरमैन रहेंगे प्राइम मिनिस्टर। अगर डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर कोई है तो वो central ministers, finance, industrial, railways, transport, education, labour, home affairs, irrigation और पावर, सिर्फ इसके ही ये लोग मेंबर रहेंगे। Chief minister of all states. उसमें यूटी के भी लोग शामिल थे, बट इसमें यूटी के लोग शामिल नहीं किए गए। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। सेक्रेटरी ऑफ प्लानिंग कमीशन जो कि अब नीति आयोग बन गया है, वो should as its secretary, इसका सेक्रेटरी रहेगा। एनडीसी और नीति आयोग का सेक्रेटरी सेम रहेगा। And it has been recommended by the administrative reforms commission in 1967। Let's move to the next question.
What makes the sky look blue, ये साइंस का क्वेश्चन है, इसमें भी लोग गलती कर जाते हैं। इसके ऑप्शंस उतने अच्छे नहीं दिए हैं जिसमें फंसाया जा सके स्टूडेंट्स को, चूंकि ये प्रीवियस ईयर SSC JE का क्वेश्चन है इसलिए हमने ऑप्शंस को चेंज नहीं किया। स्काई ब्लू इसलिए दिखता है क्योंकि ब्लू कलर की स्कैटरिंग आसान होती है because of the its wavelength is low. VIBGYOR को अगर देखें, विबग्योर को अगर देखें तो इसमें सबसे मिनिमम वेवलेंथ किसकी होती है? वायलेट की होती है, उसके बाद इंडिगो की, उसके बाद ब्लू की, फिर ग्रीन की, फिर येलो, फिर ऑरेंज और फिर रेड। यानी कि रेड की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है। अगर आपको फार्मूला याद हो, ई बराबर ट्वेल्थ में पढ़ते थे हम लोग, जब I T JEE वगैरह की आपने प्रिपरेशन की होगी तब तो उसका बहुत वास्ट यूज आया है। इवन ट्वेल्थ में पढ़ते थे, ई बराबर एच सी बाई लैम्डा। तो लैम्डा जितना कम होगा ई उतना ज़्यादा होगा, या ई बराबर एच न्यू, लैम्डा जितना कम होगा आवृत्ति उतनी ज़्यादा होगी। तो जब उस फंडामेंटल साइंस को लगाओगे तो स्कैटरिंग जो होती है वो लो वेवलेंथ की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड रहती है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन जो होगा, as the wavelength is low blue colour scattering is easy, तो करेक्ट ऑप्शन डी होगा। जब भी कलरिंग इन द सेंस बात की जाए तो आप वेवलेंथ के थ्रू जाइए, low wavelength means scattering is easy, और जहां पे लो वेवलेंथ होगी तो ब्लू कलर मिल जाएगा आपको। When was the Security and Exchange Board of India established as non statutory body? इसको बोलते हैं गैर सांविधिक निकाय। ये संवैधानिक नहीं है। There is a difference between constitutional and statutory body, remember this. Non statutory body कब बनी? तो अप्रैल 1988 में बनी थी, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे बी पार्ट हो जाएगा। इसको स्टैचुरी बॉडी के तौर पे कब एक्सेप्ट किया गया सेबी को? तो 30 जनवरी 1992 को। करंट का क्वेश्चन बनता है कि सेबी की चेयरमैन अभी किसे नियुक्त किया गया है? तो माधबी पुरी बुच को। तो ये चीज़ें सेबी से रिलेट करके हो जाती हैं। लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लास्ट क्वेश्चन है, which type of forest covers the largest area of India? Covers the largest area of India. Tropical semi evergreen forest, tropical evergreen forest, alpine forest, tropical deciduous forest. Tropical deciduous forest 65.6% area cover करते हैं टोटल फॉरेस्ट इन इंडिया का। नॉट इंडिया की, इंडिया के लैंड का 65.6 नहीं है, ये टोटल फॉरेस्ट इन इंडिया का 65.6% कवर करते हैं, जिसका 37% हिस्सा यानी 65.6% में से 37% मॉइस्ट डिसीडियस फॉरेस्ट हैं और जबकि 28.6% ड्राई डिसीडियस फॉरेस्ट है। तो ये चीज़ें हमने आपके सामने बताई। यहाँ का correct option tropical deciduous forest हो जाएगा। इसमें आधे क्वेश्चन SSC JE के थे, बाकी क्वेश्चन एसएससी के डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए थे। SSC JE में जो क्वेश्चन डायरेक्टली जीएस का पार्ट है, जिसमें हम जनरल साइंस को हटा दे रहे हैं, करंट अफेयर्स को हटा दे रहे हैं, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको नॉन टेक में मैक्सिमम मार्क्स लाने के लिए। याद रखिए, जब भी SSC JE में फाइनल सिलेक्शन जिसका होता है, जिसकी रैंक अच्छी आती है, जिसे सीपीडब्ल्यूडी मिलता है, उसका ये पोर्शन नॉन टेक का बहुत अच्छा होता है। जनरल साइंस, चूंकि आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, जनरली आप कर ले जाएंगे लीविंग द बायो सेक्शन।
और करंट अफेयर्स के क्वेश्चन करना इसलिए आसान होता है, बहुत सी मार्केट में बुकलेट्स हैं, बहुत से वीडियोज हैं, उनके थ्रू जब बार बार होके आप जाएंगे और एक पर्सनल इंक्लिनेशन भी रहता है कि करंट अफेयर देख लेते हैं, तो उसके क्वेश्चंस जनरली सही हो जाते हैं। ये SSC JE का एग्जाम है, अगर यही यूपीएससी का होता तो करंट अफेयर्स में भी आपको दिक्कत आती, क्योंकि वो भी एक वाइड जोन को कवर करके क्वेश्चंस कहीं ना कहीं आपको फंसा देते हैं। तो ये चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो में सिर्फ ये बताने की कोशिश की है कि इंक्लिनेशन एंड इंटेंसिटी देखिए, वर्क, हम ये नहीं कह रहे कि ये काम पैसे से किया जा रहा, हम ये कह रहे हैं कि जब हमें ये पता होता है कि हम ऐसे लोगों को गाइड कर रहे हैं, अगर मुझे पैसे से करना होता तो दैट्स वुड not be कि कोई टेस्ट पेपर दो और उसके थ्रू आप, इतने लोग सिलेक्ट करो तो ठीक है, जितने लोग आ जाएँ उतना अच्छा मेरे लिए, ये भी तो इन, वो हो सकती थी। और फिर बहुत ज़्यादा इस पर मुझे कुछ नहीं बोलना है, this is the video that is a demo lecture for that. और भी कोई कई चीज़ें रहेंगी, इसकी पीडीएफ मिलेगी और चीज़ें इसमें इंक्लूडेड रहेंगी, ऐसी बहुत सी चीज़ें शामिल रहेंगी। This has been just given कि what, what is the difference, ठीक है। तो अपने उसके हिसाब से डिसीजन लीजिए। बाकी वीडियोज पढ़ते रहेंगे, बस वो इंटेंसिटी रखना थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है, मतलब बहुत एफर्ट, बहुत ज़्यादा एफर्ट लगता है, बहुत ज़्यादा, और कर पाना रेगुलर बेसिस पे उसके लिए भी कोई पर्सनल मोटिवेशन चाहिए और you understand that better. खैर कुछ बातें इंपॉर्टेंट हैं जिनको मैं बता देता हूँ। यूपीपीसीएल एई का पेपर कब होगा, एमपीपीएससी एई में आंसर की के बाद इतने नंबर आ रहे हैं तो क्या कट ऑफ जाएगा, और non tech MP sub engineer के लिए आप क्या करेंगे, उनके आंसर सुनिए बिल्कुल एग्जैक्टली। यूपीपीसीएल एई का पेपर जब होगा तो उसका नोटिफिकेशन आएगा, यही इसका एकमात्र आंसर है। बिना मतलब कि उसमें मत जाइए कि इस तारीख को इन्होंने बोला हो जाए। याद करिए जब 12 दिसंबर या 12 जनवरी को जब भी पॉलीटेक्निक लेक्चरर सिविल इंजीनियरिंग का एग्जाम था तो यूपीपीएससी में फ़ोन करने पे उसने अदर जब स्टेट का बंदा सुना कि मैं इस स्टेट से बोल रहा हूँ तो उसने कह दिया था 12 तारीख को नहीं होगा, और उसके कुछ दिन पहले, बहुत कम दिन पहले एडमिट कार्ड जारी हुआ था और 12 तारीख को पेपर हुआ था। तो इवन अगर आप फ़ोन करने पे भी वहाँ से बोल दिया जाए कि नहीं पेपर नहीं होगा या पेपर अभी होने वाला है, उस पर भी बहुत ज़्यादा रिलाय मत करिए। इतनी अपने आप में कैपेबिलिटी रखिए, आप एक बीटेक ग्रेजुएट हैं और इतनी कैपेबिलिटी रखिए, जब डेट आए उसके बाद अपना रिदम इतना भी ख़राब ना करिए, उसको रिदम को एक्सिलरेट कर लीजिए। ये तो आंसर हो गया यूपीपीसीएल एई एग्जाम कब होगा का, और यही मेरा आंसर रहेगा हर एग्जाम के लिए, मेरा यही आंसर रहेगा। एमपीपीएससी एई के भी जब एडमिट कार्ड नहीं आ रहा था तब भी मैंने कहा था अपनी प्रिपरेशन रखिए, अकॉर्डिंगली एक्ट करिए। अब आंसर आता है एमपीपीएससी एई में कितने मार्क्स आ रहे हैं, उस, उस पर आपकी क्या प्रिपरेशन इंटरव्यू की होनी चाहिए। जिन लोगों के मार्क्स दो सौ पचानवे से 305 तक हैं, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, it is not a general thing to be accepted.
मतलब बहुत बुरी तरह से आपको यही सत्य मान लेना चाहिए। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है on the basis of experience and the students have given me marks after second answer key. दो सौ पचानवे से 305 के बीच जिनका है उनके लिए इंटरव्यू के मार्क्स बहुत मैटर करेंगे, बहुत मैटर करेंगे। अगर वो 70 लाते हैं तो उनकी पॉसिबिलिटी बनती है, 65 लाते हैं तो पॉसिबिलिटी बनती है। और जिनके 305 प्लस हैं उनका थोड़ा बहुत मैटर करेगा, ये मान के चलिए। और स्पेशली अदर स्टेट से वो लोग जिनके 320 से ऊपर आ रहे हैं वो सिलेक्टेड हैं। अब उसमें डिपार्टमेंट वाइज क्या मैटर करता है वो मान के चलिए कि वो सिलेक्टेड हैं, लेकिन फिर भी अपनी कोशिश अपना एफर्ट रखते रहिए। और टेलीग्राम पे लोगों ने अपने अपने मार्क्स क्या बताए हैं, प्लीज़ हमें ये मत बताइए, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, हम अपने हिसाब से जितनी रिसर्च करते हैं वो हमने आपको बता दिया। फिर आपको अपना, हमने ऑलवेज कहा है कि आप अपना इंस्टिंक्ट भी फॉलो करिए। अगर आपको लगता है कि ये चीज़ ऐसी है तो उसके अकॉर्डिंग चलिए, उस पर डाउट क्रिएट मत होने दीजिए। आपका भी अपना इंस्टिंक्ट है, अगर आपको लगता है कि ये पर्सन इन चीज़ों पर गलत बोल रहा है या बोलते हैं तो उस संदर्भ में अपने इंस्टिंक्ट को परमानेंटली फॉलो करिए एंड लर्न। अगर सही निकलता है तो मेरे गलत होने की प्रोबेबिलिटी पर आपका ठप्पा लग गया, फिर नेक्स्ट टाइम मेरी बातों को बिल्कुल भी मत सुनिए। और अगर आप गलत निकलते हैं तो आपको ये पता चल गया कि आपका इमेजिनेशन और जो गेसिंग चीज़ें हैं वो थोड़ी सी टिपिकल हैं, इसलिए प्रैक्टिकल रही है बिल्कुल किसी भी चीज़ पे। किसी को भी परमानेंट सही मत मानिए और किसी को भी परमानेंट गलत मत मानिए। यही ऑब्जर्वेशन होता है, इसी को बोलते हैं इंट्रोस्पेक्शन। चलिए खैर, इन सब बातों का तो अंत नहीं है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.